नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, एक लाख दो हजार के वोटों से मुख्यमंत्री YogiAdityanath गोरखपुर सदर सीट जीत चुके हैं और कुछ ही देर के बाद बस लखनऊ पहुंचने वाले हैं। तस्वीरें आपको दिखाते हैं, लखनऊ के स्वागत के लिए योगी की जमकर यहां पे तैयारी पूरी हो चुकी है। गोरखपुर में सभी नौ की नौ सीटें BJP के हाथों आ गई है। तस्वीरें आपको दिखाते हैं, जरा आप टेलीविजन स्क्रीन पर ये तस्वीरें देखिए कि जीत के बाद योगी किस तरह से नजर आए। अपनी गाड़ी से निकलते हैं, विक्ट्री साइन दिखाते हैं और योगी के स्वागत के लिए जबरदस्त लोगों के अंदर उत्साह नजर आ रहा है। आप तस्वीरों में योगी जी को देख सकते हैं कि चेहरे में जबरदस्त उत्साह, जबरदस्त सेटिस्फैक्शन, जबरदस्त सुकून, क्योंकि इतने सालों की मेहनत है और मेहनत कहीं ना कहीं बहुत बड़ा जीत लेके आई है, मेहनत रंग लाई है और वही रौनक है। देखिए YogiAdityanath सभी समर्थकों का धन्यवाद देते हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि अपनी गाड़ी की सीट से वो बाहर आते हैं और गाड़ी के ही गेट पे खड़े होकर विक्ट्री साइन सभी अपने जितने भी चाहने वालों को, कार्यकर्ताओं को, जनता को दे, देते हुए नजर आ रहे हैं। गाड़ी से उतरेंगे, अभी सीधा सीधा आगे जाएंगे गोरखपुर में। गोरखपुर से निकलकर वो अभी तुरंत लखनऊ पहुंचे हैं और थोड़ी ही देर के बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद वो जनता का अभिवादन करेंगे, शुक्रिया अदा करेंगे। और वहीं दिल्ली में भी जीत की तैयारी पूरे जोरों शोरों से है। पीएम मोदी खुद इस जीत के जश्न में शामिल होने वाले हैं, पर सबकी निगाहें YogiAdityanath पे टिकी हुई है, क्योंकि योगी ने वो कर दिखाया जिसने कभी भी सपने में नहीं सोचा था। सैंतीस साल के बाद YogiAdityanath ने वो रिकॉर्ड तोड़ दिया कि दोबारा कोई कार्यकर्ता BJP की तरफ से मुख्यमंत्री पद पे फिर से बैठने जा रहा है। योगी ने वो कर दिखाया। सरकार रिपीट होती हुई उत्तर प्रदेश में अब नजर आ रही है। तो तस्वीरें देख सकते हैं, स्वागत की जमकर तैयारी और स्वागत के लिए लोगों के अंदर जबरदस्त उत्साह नजर आ रहा है। हमारे साथ सहयोगी युधिष्ठिर भी बने हुए हैं। युधिष्ठिर, अभी क्या कुछ अपडेट है, कितने देर में YogiAdityanath पहुंच रहे हैं?
देखिए, सीएम योगी इस वक्त जो है लखनऊ दफ्तर पर पहुंच गए हैं, जहां BJP का दफ्तर है। वहां पर तमाम कार्यकर्ता आए हुए हैं। आप देख सकते हैं केशव प्रसाद मौर्य हैं और ये आप स्वतंत्र देव सिंह जो BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं, तमाम जो वरिष्ठ नेता हैं वो पहुंचे हैं। और सीएम योगी ने जिस तरह से
देखिए योगी पहुंच चुके हैं। बड़ी अपडेट आपको दे दें, योगी मंच पे पहुंच चुके हैं, गुलाल खेला जा रहा है।
ये गुलाल, ये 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 देखिए गुलाल लगाकर
देखिए बार बार BJP की तरफ से कहा जाता था कि 10 तारीख को हम होली खेलेंगे। देखिए योगी को सब लोग गुलाल लगाते हुए नजर आ रहे हैं। स्वतंत्र देव सिंह मंच में मौजूद है, तमाम कार्यकर्ता, केशव प्रसाद मौर्य, आपस में ही ये बड़े नेता YogiAdityanath के साथ होली खेलते हुए नजर आ रहे हैं।
ये
बेहद अच्छी तस्वीरें हैं ये, ये तस्वीरें बार बार देखने को नहीं मिलती।
ब्रजेश पाठक भी जीते हैं, कानून मंत्री,
देखिए ब्रजेश पाठक भी मौजूद है। जीत का उत्साह, आप सबसे पहले YogiAdityanath को देखिए, अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं। सारे कार्यकर्ताओं के हाथ में जो है वो गुलाल नजर आ रहा है, फूलों की वर्षा हो रही है चारों तरफ से, विक्ट्री का साइन सभी के हाथों में नजर आ रहा है।
चेहरे पे खुशी एकदम तेज है।
ऐसी तस्वीरें बार बार युधिष्ठिर देखने को नहीं मिलती है।
बिल्कुल, ये पहली बात तो ये है कि यूपी में इतिहास रचा गया है। ये ये सैंतीस साल बाद एक इतिहास रचा गया कि कोई पार्टी दूसरी बार सत्ता पर काबिज हुई है। ऐसे में उत्साह तो बनता ही है। एक सबसे बड़ी बात हमने देखने को मिली, जब ये नतीजे शुरू हुए, रुझान आने शुरू हुए, तो अखिलेश यादव का एक ट्वीट आया, वो कह, वो कह रहे थे कि हौसला बाकी है, उड़ान बाकी है, फैसलों का वक्त आ गया। पता नहीं क्या फैसला लेना चाहते थे। मुझे लगता था कि दंगा वंगा साजिश हो रही होगी, लेकिन वो नाकाम होगी। सूट एंड साइड का ऑर्डर आ गया था ऊपर से कि दंगा कोई करता हुआ पाया सीधे ठोक दो उसे।
देखिए, अब राजनीति पे तो चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि अभी उत्साह का माहौल है, जबरदस्त उत्साह नजर आ रहा है।
लेकिन
ये तस्वीरें मैं बार-बार आपको यही कह रही हूँ कि ये तस्वीर बार-बार देखने को नहीं मिलेगी। इसका इंतजार BJP के सभी कार्यकर्ताओं को, BJP के सभी समर्थक को बेसब्री से था कि जीत के बाद YogiAdityanath अपने गोरखपुर मठ से बाहर निकले, लोगों का अभिवादन स्वीकार करे। योगी के चेहरे को देखने के लिए लोग लंबी कतारें लगा के खड़े थे, इंतजार पूरा हो गया। विक्ट्री साइन दिखाते हुए BJP के हर बड़े नेता यहाँ पे नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल अखिलेश यादव तो कह रहे थे कि इनको वहां गोरखनाथ मंदिर भेजा जाएगा, इसीलिए इनकी तैयारी होगी। लेकिन मुझे लगता है कि अब दोबारा से प्रचंड जीत के साथ आए हैं, फिर कुछ ना कुछ कमाल करेंगे और योगी जी के मन में जो है इन कार्यकर्ताओं के इनकी जो उम्मीद है उन पर खरे उतरेंगे। जिस तरह से कार्यकर्ताओं ने जी तोड़ मेहनत की है उसका नतीजा कहीं ना कहीं मिला है। नेताओं ने जो मेहनत की है, पीएम मोदी और सीएम
देखिए, YogiAdityanath को माला यहाँ पे पहनाया जा रहा है और मुझे लगता है कितने लोग वहाँ पे मौजूद हैं कि योगी जी माला पहनते पहनते ही थक जाएंगे। पूरा चेहरा तो उनका गुलाल से बिल्कुल रंगा हुआ नजर आ रहा है। योगी जी को सभी ने इस तरह से घेर लिया है कि मानो कि किस तरह से हर कोई उनको ग्रीट करे। देखिए, बीच में YogiAdityanath है, चारों तरफ से BJP के बड़े बड़े लीडर वहां पे मौजूद है। स्वतंत्र देव सिंह मौजूद है, केशव प्रसाद मौर्य मौजूद है, ब्रजेश पाठक मौजूद है, तमाम बड़े बड़े कार्यकर्ता सब अपनी अपनी सीट को छोड़ के, देखिए केशव प्रसाद मौर्य सिराथू नहीं गए, लेकिन Lucknow जरूर मौजूद है योगी के अभिवादन के लिए। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, देखिए ये YogiAdityanath है जिनको सभी लोगों ने फूल से, गुलाल से, माला से घेर दिया है।
इसमें अधिकतर अधिकतर मिनिस्टर नजर आ रहे हैं, चाहे वो कानून मंत्री ब्रजेश पाठक हों या फिर द्विवेदी साहब हों, तमाम इसमें मिनिस्टर भी हैं। स्वतंत्र देव सिंह जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष हैं। तो ये तमाम लोग दिख रहे हैं मुझे और अभिवादन कर रहे हैं। ये देखिए सिराथू सीट से हालांकि पीछे चल रहे थे, लेकिन फिर भी ये दिखाने की कोशिश कि हमारे अंदर कोई ऐसा मनमुटाव नहीं है कि हम जो है वहां पर बैठे हुए हम हार जाएं, कोई मतलब नहीं है। लेकिन सीएम योगी अगर गोरखपुर से जीत कर आए,
देखिए दिनेश शर्मा भी मौजूद है, पहुंच गए हैं सब लोग।
देखिए डांस भी चल रहा है, ये देखिए ये सारे नेता डांस कर रहे हैं, तो इससे बड़ा उत्साह कहाँ देखने। और उत्साह का तो भाई जायज है कि किस तरह से उन्होंने मेहनत की है, जी तोड़ रात दिन एक करके। लेकिन विपक्ष भी अपनी काम किया उसने भी, लेकिन उस तरह से नहीं दिखा जिस तरह से BJP के नेता।
देखिए भीड़ दिखाना चाह रहे थे, देखिए कितनी ज्यादा संख्या में यहाँ पे भीड़ मौजूद है। जबरदस्त जीत, YogiAdityanath बीच में मौजूद। आ, लोगों ने तो बस मालाओं से उनको पूरा ढक दिया है, लेकिन लोगों के अंदर कितना उत्साह है आप इस तस्वीरों से समझ सकते हैं। दरअसल ये BJP दफ्तर Lucknow का ये जो विजुअल है वो आपको दिखा रहे हैं। दिनेश शर्मा भी ये देखिए मौजूद है। सभी थिरक रहे हैं, नाच रहे हैं, गा रहे हैं, खुश रहे हैं, होली मना रहे हैं, आज ही दीपावली मना लेंगे।
बिल्कुल इन्होंने कह दिया था। अब बड़ी बात यहाँ पे ये देखिए ना, जैसे ही बीजेपी जीती है उसके बाद ये अभी रोक लगाई गई थी, चुनाव आयोग ने अब रोक को हटा दिया है कि कोई नहीं, उत्साह आप कोई कुछ भी कर सकते हैं, मतलब जाकर के आप उत्साह मना सकते हैं, जश्न मना सकते हैं। तो ये चुनाव आयोग की तरफ से इस पर संज्ञान लिया गया। और
देखिए मिठाई भी खिलाया जा रहा है योगी आदित्यनाथ को। केशव प्रसाद मौर्य मिठाई खिला रहे हैं। मुझे लगता है आज मिठाई खा खा के योगी आदित्यनाथ का पेट भर जाएगा।
देखिए बीजेपी की तरफ से सबसे बड़ी बात यह है कि ये संदेश देने की कोशिश की जाती है कि हम, हम आपस में जो है सौहार्द बनाकर रहते हैं। अगर यहीं पर अगर कोई और पार्टी होती, मैं कहना चाहूँगा कि और पार्टी होती वो राजनीति करते पहले, उसके बाद मंच पर आके भाषणबाजी करते तब होता। लेकिन ये देखिए सीधे योगी आदित्यनाथ गाड़ी से उतरते हैं, उसके बाद तमाम कार्यकर्ताओं को जोश के साथ अभिवादन स्वीकार करते हैं, उसके बाद फिर एंट्री करते हैं दफ्तर में, और दफ्तर में उनके जो बड़े-बड़े नेता दिग्गज होते हैं वो उनको स्वागत कर। देखिए आप किस तरह से खुशी का नजारा दिखा रहा है। इसमें कुछ नेता ऐसे भी होंगे जो हारे होंगे, लेकिन नहीं,
देखिए अपर्णा यादव यादव भी पहुंच गई।
ये बिल्कुल
अपर्णा यादव यहाँ पे मौजूद है, अपर्णा यादव यहाँ पे मौजूद है।
ये तस्वीर, ये तस्वीर बिल्कुल अखिलेश यादव के चेहरे पर मुरझाए लाने वाली है।
जी बहुत
देखिए अपर्णा यादव जो लगातार अखिलेश यादव के खिलाफ भी ब-, बोल चुकी हैं, मुखर रह रही हैं और ये बता रही हैं कि कैसे योगी राज में कानून व्यवस्था कायम हुई है। इसीलिए ये जरूर अखिलेश यादव को चुभ रहा होगा कि अपर्णा यादव योगी जी के इस अभिवादन कार्यक्रम में पहुंची हैं।
जी बिल्कुल, तो ये तस्वीरें बेहद खास, बेहद महत्वपूर्ण, इसी का इंतजार लोगों को बेसब्री से था। तस्वीरें काफी कुछ कह रही है। सारे बड़े नेता एक साथ लखनऊ के बीजेपी दफ्तर में मौजूद है। अब थोड़ी ही देर के बाद योगी आदित्यनाथ जनता को संबोधित करेंगे, कार्यकर्ताओं का धन्यवाद देंगे, जनता का शुक्रिया अदा करेंगे, क्योंकि पांच साल की ये मेहनत है और दोबारा जनता ने उन्हें और पांच साल का मौका दिया है।
ये बड़ी बात है कि नौ की नौ सीटें गोरखपुर में बीजेपी ने जीती,
बिल्कुल, चिल्लूपार की सीट की बात करूं, आपने बताया कि नौ की नौ सीट जो है वो बीजेपी के हाथों चली गई है, पर चिल्लूपार एक ऐसी सीट थी जिसको बीजेपी ने कभी नहीं जीता था, पर इस बार इतिहास रच गया है।
इस पर इतिहास है।
बीजेपी ने यह भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है।
अच्छा, अमित शाह का भी यहाँ पे, अ, जो है रिएक्शन आया है, उन्होंने कहा कि कार्यकर्ताओं को ढेरों शुभकामनाएं, बधाई।
और
तो अमित शाह भी जो है नजर बनाए हुए कार्यक्रम पे पूरी कि जिस तरह से ये स्थिति बनाई इन्होंने मजबूती के साथ कि कैसे भी सरकार लानी है, तो पूरी ताकत झोंक दी थी तमाम नेता। हालांकि अमित शाह को ट्रोल किया गया था, लेकिन फिर भी जुबान फिसल जाती है। लेकिन गोरखपुर में जो कमाल किया योगी जी ने, बाकी काबिल तारीफ रहा।
आप तो गोरखपुर की बात करें, पूरे उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ ने कमाल कर दिया है।
बिल्कुल ये एग्जिट पोल जो दिखा रहे थे वो सटीक साबित हुआ। हालांकि गिद्ध गैंग और ये जो लुटियंस गैंग है ये थोड़ा शांत पड़ जाएगा जिस तरह से गिद्ध गैंग की रिपोर्टिंग है। लेकिन सबसे बड़ा बात ये है कि यहाँ पर जो जोश नजर आ रहा है कार्यकर्ताओं में, और जोश आता आना भी चाहिए क्योंकि इन्होंने मेहनत की है। योगी आदित्यनाथ एक सभ्य भाषा में निशाना साधते रहे, लेकिन जिस तरह से चिलम जी भी कहा गया योगी जी के लिए, कोई कह रहा है कि भाप का इंजन है, इनको दबा दिया जाएगा, वो कर दिया जाएगा। लेकिन योगी जी ने बस सिर्फ ये कहा था गर्मी निकाल दी जाएगी। मुझे लगता है कि वो गर्मी निकालेंगे। आज जो जोश है वो देखकर ही जो लोग खिलाफत में।
इनकी जीत की गर्मी से अब लोग परेशान हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया युधिष्ठिर अपडेट देने के लिए। तो जाते जाते एक बार और तस्वीरें दिखा देते हैं आपको। ये Lucknow BJP दफ्तर की तस्वीरें हैं जहां पे आप देख सकते हैं कि भयंकर उत्साह लोगों के अंदर नजर आ रहा है। जबरदस्त जीत यहां पे उत्तर प्रदेश में BJP की हुई है। अभी की सीटों की बात करें तो 403 में 263 सीट्स BJP के हाथों है। मंच में सारे बड़े नेता BJP की तरफ से मौजूद है। बस थोड़ी ही देर के बाद BJP की तरफ से या यूं कहे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री YogiAdityanath की तरफ से संबोधन दिया जाएगा। अपने लोगों को वो संबोधित करेंगे, कार्यकर्ताओं का धन्यवाद देंगे, जनता का शुक्रिया अदा करेंगे। ये तस्वीरें बार-बार देखने को नहीं मिलती, इसी का इंतजार सारे कार्यकर्ता, यहां तक कि उत्तर प्रदेश की जनता भी इंतजार कर रही थी कि भाई कौन जीतकर गद्दी पे आता है। तो चुनावी नतीजे आ चुके हैं। एक बार फिर से YogiAdityanath के हाथ में उत्तर प्रदेश की कमान सौंप दी गई है, जनता ने सौंप दी गई है और आने वाले पांच सालों तक इसी तरह से जश्न पूरे उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। जाते जाते एक बार फिर से नजर डाल लीजिए, YogiAdityanath चेहरे में मुस्कुराहट, जबरदस्त कॉन्फिडेंट और कहीं ना कहीं एक बहुत सुकून वाली रात आज YogiAdityanath के लिए गुजरेगी, क्योंकि इसका इंतजार वो पिछले ना जाने कितने सालों से कर रहे थे, क्योंकि ये एक दिन की मेहनत नहीं है। अलग अलग पार्टियों की बात करें, विपक्षियों की बात करें तो चुनाव से बस कुछ दिन पहले ही वो जागते हैं, पर YogiAdityanath ने दिन रात एक करके उत्तर प्रदेश की जनता के लिए काम किया है, विकास किए हैं और विकास के मुद्दे पे ही वो वोट मांग रहे थे और जनता ने उन्हीं विकास के मुद्दे को लेकर YogiAdityanath को वोट देकर जिता दिया है और अपनी ही सीट से YogiAdityanath 1,02,000 वोटों से जीत गए हैं और गोरखपुर की सातों की सातों सीटें BJP के हाथों आ चुकी है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.